हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है blackmagic decklink studio 4K driver कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने सिस्टम के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ब्लैक मैजिक। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ब्लैक मैजिक का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सपोर्ट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर क्यूआर में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कैप्चर एंड प्लेबैक दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा लेटेस्ट डाउनलोड। इसके नीचे देखिएगा यहाँ पे जो भी आपको लेटेस्ट वर्जन दिखे उसको आपको डाउनलोड करना है, वही लेटेस्ट वर्जन होता है। यहाँ पे आपको एक एस डी के मिल जाएगा, एक नॉर्मल मिलेगा। तो आपको क्या करना है, नॉर्मल वाला डाउनलोड करना है, एस डी के वाला नहीं डाउनलोड करना है, आपको ई एक्स ई वाला डाउनलोड करना है। आप जिस टाइम भी डाउनलोड करें उस टाइम जो भी लेटेस्ट वर्जन हो वही आपको डाउनलोड करना है। आज के डेट में यही लेटेस्ट वर्जन है। इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको विंडो के बारे में ही बता रहा हूँ, इसीलिए आपको विंडो का ई एक्स ई डाउनलोड करने के लिए इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप ये डिटेल भरना चाहते तो भर सकते हैं। इसके बाद आप रजिस्टर एंड डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप बिना रजिस्टर किए हुए डाउनलोड करना चाहते तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड ओनली दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं ऑटोमेटिक ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। यदि आपके केस में ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां ये डाउनलोड हुआ है, वहां पे आपको इस तरह से फोल्डर दिख जाएगा। आप देख रहे हैं ये फोल्डर जिप फाइल है, तो आपको क्या करना है, इसको पहले अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको एक्सट्रैक्ट ऑल कर देना है। इसके बाद एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक्सट्रैक्ट होने लग जाएगा। एक्सट्रैक्ट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से फोल्डर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ई एक्स ई दिख जाएगा। इसी से इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने से पहले आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों में से आप कोई भी एक चीज कर लीजिएगा। करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो आता है तो आपको क्या करना है, यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते ही इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे रीस्टार्ट के लिए बोलेगा तो आपको क्या करना है, यस पे क्लिक करके इस सिस्टम को आपको रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसको चेक कर लेना है, आपका ड्राइवर इंस्टॉल हो गया होगा। चलिए अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे दिस पीसी दिख रहा है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको मैनेज के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको साउंड दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे Blackmagic Decklink Studio 4K का ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है। इस तरह से आप पता कर सकते हैं आपका ड्राइवर इंस्टॉल हुआ या नहीं। दूसरा तरीका यह है कि चलिए मैं उससे पहले इसको क्लोज कर देता हूँ। दूसरा तरीके के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे कंट्रोल पैनल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करके इसको लार्ज आइकन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको blackmagic desktop video setup दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख जाएगा decklink studio 4K, यानी इसका ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है। तीसरा तरीका यह है, चलिए मैं वो भी बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ब्लैक मैजिक। ब्लैक मैजिक टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा डेस्कटॉप वीडियो सेटअप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है तो भी इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं decklink studio 4K का ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है, यहाँ पे डिटेक्ट कर चुका है। अब यदि आप इसके अंदर कोई सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप सेटिंग कर सकते हैं। आपको जो भी सेटिंग करना है आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद अब आप इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.